नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel talk with Hemraj में। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं ssc cgl 2021 का फॉर्म भरने के लिए आप अपनी फ़ोटो और सिग्नेचर को कैसे रिसाइज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले इसकी शॉर्ट नोटिफिकेशन देख लेते हैं। तो इसमें बोला गया कि आपकी जो फोटो है तो तीन मंथ से ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए, जेपीईजी फॉर्मेट में चल जाएगी। इसका साइज की अगर बात करें तो 20 केबी से लेकर 50 केबी के बीच मांगा गया है। डायमेंशन की अगर बात करें तो 3.5 सेंटीमीटर इसकी चौड़ाई होनी चाहिए और 4.5 सेंटीमीटर इसकी ऊंचाई होनी चाहिए। फिर इसके बाद सिग्नेचर की अगर बात करें तो जेपीईजी फॉर्मेट में चल जाएगा, 10 केबी से लेकर 20 केबी के बीच। इसके डायमेंशन की अगर बात करें तो 4 सेंटीमीटर इसकी चौड़ाई मांगी गई है और 2 सेंटीमीटर इसकी ऊंचाई होनी चाहिए। इसके बाद आपको यहाँ पास फोटोग्राफ और सिग्नेचर के सैंपल देखने के लिए मिल जाएंगे। तो जब आप फॉर्म भरेंगे दोस्तों तो आपको यहाँ पास साफ-साफ देखने के लिए मिल जाएगा कि upload a photograph taken on और आफ्टर 24 सितंबर 2021। इनके कहने का मतलब साफ-साफ है कि आपको डेट वाली फ़ोटो अपलोड करनी है। व्हाइट बैकग्राउंड रखिएगा और ऐसी फ़ोटो अपलोड करनी है जो 24 सितंबर 2021 के बाद की होनी चाहिए और उसमें 24 सितंबर 2021 के बाद की भी डेट डली होनी चाहिए। बात हुई क्लियर? आपको 24 सितंबर 2021 के बाद की फ़ोटो अपलोड करनी है और डेट भी डली होनी चाहिए। यहाँ आपसे पूछा भी गया है कि whether the photograph has been taken on or after 24 सितंबर 2021, क्या आपकी जो फोटो है तो 24 सितंबर 2021 के बाद की ली गई है या नहीं, तो आपको यहाँ पास बताना भी पड़ेगा। ओके, सिग्नेचर की अगर बात करें तो 10 केबी से लेकर 20 केबी के बीच होना चाहिए और इमेज साइज की बात करें तो 4 सेंटीमीटर है चौड़ाई मांगी गई है, 2 सेंटीमीटर इसकी ऊंचाई मांगी गई है। यहाँ पास आपको कुछ सैंपल भी देखने के लिए मिल जाएंगे फोटो के। ये देखिए, कुछ इस प्रकार की फ़ोटो एक्सेप्ट की जाएगी। यदि एक्स्ट्रा कलर हो गया, टू क्लोज, ज़्यादा पास में फ़ोटो है तो नहीं ली जाएगी। इस प्रकार की ब्लर फोटो नहीं चलेगी। इस प्रकार की फ़ोटो तो बिल्कुल ही नहीं चलेंगी, ध्यान में रखिएगा। वाइट बैकग्राउंड लीजिएगा, फोटो का जो बैकग्राउंड है तो वाइट रहना चाहिए। ओके, अब आपको क्या करना है, अब आपके जहां डॉक्यूमेंट्स हैं अब आपको वहां पास चले जाना है। तो ये देखिए मेरी फ़ोटो है, ये मेरा सिग्नेचर है। ये मैं अपने मोबाइल से क्लिक करके अपने पीसी में सेंड कर लिया था। तो कुछ इसी प्रकार आप भी अपने मोबाइल से क्लिक करके अपने पीसी में सेंड कर लीजिएगा। ओके, तो सबसे पहले फ़ोटो और सिग्नेचर को रिसाइज करने से पहले आपको एक काम कर लेना है, फोटो में क्लिक करना है, ओपन में चले जाना है और माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पिक्चर मैनेजर यदि आपके पास है तो इसमें आपको एक बार ओपन कर लेना है।
फिर इसके बाद आपको कुछ नहीं करना है, इसमें छेड़खानी कुछ नहीं करना है, ऑटो करेक्ट दबा देना है एक बार। एक बार ऑटो करेक्ट दबाने के बाद आपको क्या करना है, कंट्रोल प्लस एस दबा देना है, तो आपकी इमेज सेव हो जाएगी। आपको क्या करना है, ऑटो करेक्ट दबाना है सिर्फ एक बार और कंट्रोल प्लस एस दबा देना है। इसके बाद यहाँ से कोने में जाकर कट कर देना है। इसी प्रकार सिग्नेचर को भी ओपन कर लेना है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पिक्चर में, और आपको कुछ छेड़खानी नहीं करना है, ऑटो करेक्ट एक बार कर लेंगे और उसके बाद कंट्रोल प्लस एस दबा देना है। फिर इसके बाद कोने में जाकर कट कर देना है। अब हम इन दोनों को रिसाइज करेंगे। ओके, तो सबसे पहले हम फोटो में क्लिक करेंगे और ओपन में चले जाएंगे और पेंट वाले ऑप्शन में चले जाएंगे। इसके बाद कोने में जाकर कट कर, ए, जूम आउट कर लेना है। आ, यहाँ पास से हमें रोटेट करने की ज़रूरत है तो रोटेट कर लेते हैं। चलिए, अब हमें यहाँ क्रॉप करने की ज़रूरत है तो क्रॉप करने के लिए सिलेक्ट वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे, रेक्टेंगुलर सिलेक्शन में क्लिक करेंगे और जितना भी भाग हमें चाहिए हम यहाँ से कुछ इस प्रकार सिलेक्ट कर लेंगे और क्रॉप कर लेंगे। इसके बाद हमें रिसाइज करने की ज़रूरत है तो अभी हम रिसाइज नहीं करेंगे, पहले यहाँ पर आप डेट डाल देते हैं फोटो में। तो आपको क्या करना है, जो डॉट जैसे आपको दिखाई दे रहे हैं तो आपको ऐसे पकड़ना है और नीचे ऐसे खींच लेना है। ओके, फिर इसके बाद ये जो दिखाई देता है आपको इसमें क्लिक कर देना है। फिर एक यहाँ एक बॉक्स ऐसे कुछ इस प्रकार बना लेना है। ओके, कुछ इस प्रकार आपको बना लेना है। अब आपको यहाँ पर डेट डाल देनी है। तो चलिए मैं आज तेईस तारीख, चौबीस है तो आज मैं चौबीस डाल देता हूँ, चौबीस बारह दो हज़ार इक्कीस। ओके, यदि आप इसका साइज बढ़ाना चाहते हैं तो पूरे को सिलेक्ट कर लीजिएगा और यहाँ से आप इसका साइज बढ़ा या घटा सकते हैं। ओके, फिर इसके बाद आपको यदि इसको बीच में भी लाना है तो आप क्या करेंगे, कुछ इस प्रकार यहाँ से बीच में ले आइएगा और यहाँ से अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर लेना है। ओके, फिर इसके बाद आपको क्या करना है, कंट्रोल प्लस एस दबा देना है। फिर इसके बाद हमें रिसाइज करने की ज़रूरत है तो रिसाइज में क्लिक करेंगे, पिक्सल में क्लिक करेंगे, मेंटेन एस्पेक्ट रेशियो को अनचेक करेंगे। हॉरिजॉन्टल में आपको भरना है दोस्तों 132 और वर्टिकल में आपको भरना है 170, क्योंकि यदि हम 3.5 सेंटीमीटर को पिक्सल में कन्वर्ट करेंगे तो 132 आएगा और 4.5 सेंटीमीटर को पिक्सल में कन्वर्ट करेंगे तो 170 आएगा। इसके बाद ओके बटन पे क्लिक कर देना है, कंट्रोल प्लस एस आपको दबा देना है। इसके बाद कोने में जाकर कट कर देना है। अब देखिए इसका जो साइज है तो सोलह दशमलव दो के बी आ गया है, जो बहुत कम आ गया है। बीस के बी से लेकर पचास के बी के बीच चाहिए। ओके, तो इसके लिए आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। मैं वीडियो के लास्ट में बताया हूं कि आप इसका साइज कैसे बढ़ा सकते हैं। ओके, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। फिर इसके बाद हम इसको रिफाइज कर लेते हैं। तो इसमें सिंपल सा हम क्लिक करेंगे, ओपन में चले जाएंगे और पेंट में चले जाएंगे। इसके बाद कोने में जाकर इसको जूम आउट कर लेना है। अब हमें यहाँ क्रॉप करने की ज़रूरत है, तो क्रॉप करने के लिए सिलेक्ट वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे, रेक्टेंगुलर सिलेक्शन में क्लिक करेंगे और जितना भी भाग हमें चाहिए कुछ इस प्रकार हम सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ से क्रॉप कर लेंगे। अब हमें यहाँ रिफाइज करने की ज़रूरत है, तो रिफाइज में हम क्लिक करेंगे, पिक्सल में क्लिक करेंगे, मेंटेन एस्पेक्ट रेशियो को अनचेक करेंगे और हॉरिजॉन्टल में हम भरेंगे एक सौ इक्यावन, क्योंकि चार सेंटीमीटर को अगर हम पिक्सल में कन्वर्ट करेंगे तो एक सौ इक्यावन आएगा। और वर्टिकल में हम भर लेते हैं पचहत्तर, सेवेंटी फाइव और ओके बटन पे आपको क्लिक कर देना है, कंट्रोल प्लस एस आपको दबा देना है। इसके बाद कोने में जाकर कट कर देना है। ये देखिए हमारी फोटो का जो साइज है तो सिग्नेचर का जो साइज है तो बारह दशमलव पाँच के बी बचा है। इसका साइज तो ठीक आ गया है क्योंकि दस के बी से बीस के बी के बीच अपलोड करना है, तो इसका साइज जो है तो ठीक आ गया है। लेकिन यहाँ हमारी फ़ोटो का जो साइज है तो कम आ गया है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सीधे सिंपल आपको गूगल में जाना है और यहाँ सर्च मारना है, आपको सर्च मारना है केबी इंक्रीजर, कुछ इस प्रकार आपको लिखकर सर्च मार देना है। इमेज डायमंड डॉट कॉम ये फर्स्ट वेबसाइट ओपन होगी, आपको इसमें क्लिक कर देना है। फिर इसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, सिलेक्ट इमेज में आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद जिसका भी साइज आप बढ़ाना चाहें, फोटो का बढ़ाना चाहते हैं तो फोटो को सिलेक्ट करिए, या सिग्नेचर का साइज बढ़ाना चाहते हैं तो सिग्नेचर का। तो चलिए मैं फोटो को यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ और ओपन कर लेता हूँ। फिर इसके बाद आपको क्या करना है, ये जो डॉट जैसे दिखाई देता है आपको, आपको इसको ऐसे पकड़ना है और आगे करते जाना है ऐसे। तो ये देखिए छब्बीस दशमलव चार दो के बी बचा है, इसको और बढ़ा लेते हैं। ये देखिए बत्तीस दशमलव छः एक के बी बचा है। फोटो ब्लर नहीं होगी, कोई चेंजेस नहीं आएगी आपकी फ़ोटो में। ओके, तो कुछ इस प्रकार आप अपनी फ़ोटो और सिग्नेचर का साइज बढ़ा सकते हैं। इसके बाद डाउनलोड कर लेना है आपको। तो चलिए देख लेते हैं इसका साइज। तो ये देखिए इसका जो साइज है तो बत्तीस दशमलव छः के बी बचा है, बत्तीस दशमलव छः के बी बचा है। तो कुछ इस प्रकार आप अपनी फ़ोटो और सिग्नेचर को रिसाइज कर सकते हैं, फ़ोटो में डेट डाल सकते हैं। दोस्तों यदि आपको कुछ पूछना है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो please like share and subscribe करना ना भूलें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।